Hello everyone, good morning, welcome back to Parcham. आज हम डिस्कस कर रहे हैं फिफ्टींथ एंड सिक्सटींथ मई के Current Affairs. तो 15 मई को भी एक इम्पॉर्टेंट डे था और आज सिक्सटींथ मई है, तो आज हम सेलिब्रेट करते हैं बुद्ध पूर्णिमा। ठीक है, अ, जो आज वैशाख की पूर्णिमा होती है उस दिन भगवान बुद्ध का जन्म भी हुआ था और उनको इनलाइटमेंट भी हुआ था, ऐसा हमको पता चलता हमारी एंशिएंट हिस्ट्री से। तो हम कुछ बातें भगवान बुद्ध के बारे में सीख लेते हैं और उसके बाद अपने इंपॉर्टेंट डे पे मूव करेंगे। ठीक है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, लास्ट में एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। ठीक है, और I hope जो मैंने आपको कल लिस्ट प्रोवाइड की थी उसके स्क्रीनशॉट आपने लिए होंगे और आपको वो सारे मेंबर्स जो अभी रिसेंटली अपॉइंटमेंट में थे या जो न्यूज़ में थे वो आपने रिवाइज कर लिए होंगे। साथ ही साथ R R B N T P C C B T two exam की बात करते हैं तो जो लेवल 4 और लेवल 6 का एग्जाम था वो तो हो गया 9 से 10 मई के बीच में। अब बचे हुए जो लेवल है, लेवल 5 है, 3 है, 2 है, इनके एग्जाम की डेट भी आ गई है, ट्वेल्थ जून है, राइट, 12 जून है। तो, अ, बिल्कुल एक हफ्ते पहले एडमिट कार्ड आएंगे, आप उन्हें देखिएगा जिन लोगों का भी एग्जाम है। ठीक है, साथ ही साथ अगर आज के Current Affairs का PDF चाहिए है तो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। सो, आज है बुद्ध पूर्णिमा। यहाँ पे भगवान बुद्ध जी की जो जन्म यात्रा रही है या उनकी मोक्ष तक की जो यात्रा रही है उनको हर एक सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है और वो एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। सबसे पहले बात करते हैं जन्म, बर्थ एनिवर्सरी, तो उसको, अ, दिखाया जाता है लोटस एंड बुल से। तो लोटस एंड बुल जो है वो सिंबल है जन्म का भगवान बुद्ध के। भगवान बुद्ध का जन्म जो है वो बैसाख की पूर्णिमा, जो कि बुद्ध पूर्णिमा जिसे हम बोल रहे हैं, उसी दिन हुआ था लुम्बिनी में, और ये साक्य क्लेन से बिलोंग करते थे। ठीक है, सेकंड है महाअभिनिष्क्रमण, मतलब जब इन्होंने घर को त्याग दिया और ज्ञान की खोज में निकल गए, उस, अ, प्रोसेस को कहा, क्या कहा जा रहा है, महाअभिनिष्क्रमण कहा जा रहा है। और उसको, अ, डिनोट करते हैं एक हॉर्स से। अब घर से निकले हैं, घोड़े से निकले हैं, तो 29 साल की उम्र में इन्होंने घर को त्याग दिया था। इसके बाद है निर्वाणा, जिसको हम इनलाइटमेंट भी कहते हैं। क्या कहते हैं हम? इनलाइटमेंट। तो निर्वाणा, अब जैन धर्म में और बौद्ध धर्म में निर्वाणा का मीनिंग अलग होता है। अ, जैन धर्म में निर्वाणा का मतलब होता है मोक्ष की प्राप्ति हो जाना, और यहाँ पर निर्वाणा का मतलब क्या है? इनलाइटमेंट से है। ठीक है, तो बोधि ट्री को हम इससे डिनोट करते हैं क्योंकि बोधि ट्री के नीचे बैठकर ही बोध गया में फल्गु, जिसको हम निरंजना रिवर भी कहते हैं, उसके किनारे इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, इनलाइटमेंट हुआ था जब ये 35 इयर्स के थे। तो 35 साल की उम्र में इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी बोध गया पीपल, अ, के पेड़ के नीचे निरंजना या फल्गु रिवर के किनारे।
ठीक है, जब इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो इन्हें काफी सारा ज्ञान मिल गया। अब इन्होंने सोचा हम अपने उपदेश देते हैं। ठीक है, क्या करते हैं, उपदेश देते हैं, जिसको हम धर्म चक्र परिवर्तन के नाम से जानते हैं और उसको डिनोट किससे करते हैं, व्हील से। ठीक है ना, चके से, चक्र से, धर्म चक्र परिवर्तन। तो पहला उपदेश कहाँ दिया था, तो सारनाथ में दिया था, ये बात भी आपको पता है। और अंत में है महापरिनिर्वाण। महान परिनिर्वाण का मतलब क्या होता है, डेथ। ठीक है, तो इसको डिनोट किससे करते हैं, स्तूपा। आप लोगों ने सांची स्तूपा और कई सारे स्तूपास के बारे में सुना होगा। तो 80 इयर्स की एज में इनको महापरिनिर्वाण होता है कुशीनगर उत्तर प्रदेश में, मल रिपब्लिक में। ठीक है, तो ये आपको सिंबल बेसिकली याद रखने हैं। लोटस जब जन्म हुआ है, हॉर्स जब घर को त्यागा है, बोधि पेड़ जिसके नीचे ज्ञान प्राप्ति हुई है, व्हील जब इन्होंने अपना पहला उपदेश दिया है, और अंत में स्तूपा मतलब महापरिनिर्वाण। तो ये सिंबल मैच द कॉलम में या डायरेक्टली एग्जाम में फ्रेम होते हैं। चलिए हम बात करते हैं फिफ्टींथ मई की। पंद्रह मई को हम मनाते हैं international day of families. Family की क्या वैल्यू है, फैमिली की टीचिंग्स की क्या वैल्यू है, तो यूनाइटेड नेशन ने डिसाइड किया तो क्यों ना हम international day of family celebrate किया है। तो 1993 से हर साल फिफ्टींथ मई को international day of family celebrate की जाती है। थीम क्या है? थीम है फैमिलीज एंड अर्बनाइजेशन। तो ये इस साल की थीम थी। ठीक, चलो अब स्टार्ट करते हैं न्यूज़ से। तो यहाँ पे आज जो न्यूज़ है ना वो इम्पोर्टेंट तो है ही, साथ ही साथ इंटरनेशनल न्यूज़ ज़्यादा है। आइए हम एक एक करके देखेंगे क्या क्या हो रहा है देश दुनिया में, है ना। सबसे पहले स्टेट न्यूज़ में हमारे पास है Prime Minister Narendra Modi has recently launch which state startup policy and implementation plan 2022 and startup portal. तो किस राज्य में प्रधानमंत्री के द्वारा स्टार्टअप पोर्टल और स्टार्टअप पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन प्लान को लॉन्च किया गया? नाम से समझ में आ रहा है स्टार्टअप को बढ़ावा देना, इंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा देना, उसके लिए इस स्टार्टअप पोर्टल को लॉन्च किया जा रहा होगा। बिल्कुल सही बात है। और कहाँ पे लॉन्च किया गया है ये? मध्य प्रदेश में। ठीक है, मध्य प्रदेश में Prime Minister Narendra Modi has launch Madhya Pradesh startup policy during Madhya Pradesh startup conclave, जो कि इंदौर में हुआ था। कहाँ पर हुआ था ये कॉन्क्लेव? इंदौर में हुआ था और वहीं पर स्टार्टअप पोर्टल की शुरुआत की गई थी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। और उसमें नरेंद्र मोदी जी के द्वारा कहा गया कि 2014 में भारत में 300 से 400 स्टार्टअप थे, लेकिन आज भारत में 70,000 से ज़्यादा स्टार्टअप है और इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट स्टार्टअप इकोनॉमी बन गई है पूरे वर्ल्ड में। तो भारत की रैंकिंग आप समझ सकते हैं कि थर्ड नंबर पे है पूरे वर्ल्ड में स्टार्टअप के मामले में। इसके अलावा मध्य प्रदेश गवर्नमेंट ने कुछ दिन पहले कुछ स्कीम्स को भी लॉन्च किया था, जैसे कि मैंने आपको लाडली लक्ष्मी स्कीम 2.0 के बारे में बताया था।
इसके अलावा मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना, मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना, ये सभी मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की स्कीम है, इनको भी आपको ध्यान में रखना है। क्लियर। अब यहाँ पे छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट से एक और न्यूज आ रही है। Chhattisgarh become the first state to restore old pension scheme. तो छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली एक नोटिफिकेशन इशू किया है और कहा है कि जो ओल्ड पेंशन प्लान है हम उसको कंटिन्यू रखेंगे और ये फर्स्ट अप्रैल 2022 से इफेक्टिव हो जाएगा। हालांकि राजस्थान के गवर्नमेंट के द्वारा भी कुछ समय पहले ऐसा प्रपोजल गया था। तो यहाँ पर इन्होंने मतलब छत्तीसगढ़ के जो गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, उन्होंने एक एप्लीकेशन दी है pension fund regulatory and development authority को to withdraw seventy thousand, seventeen thousand crore under the national pension scheme since November 2004। तो यहाँ पे 17,000 करोड़ रुपए विड्रॉ करने की बात भी यहाँ पर कही गई है। कुछ समय पहले 39,000 करोड़ राजस्थान ने भी डिमांड की थी, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव नहीं की थी। तो यहाँ पर रिस्टोर करने की बात कर, की जा रही है ओल्ड पेंशन स्कीम को, जिसमें गवर्नमेंट एम्प्लॉय को सैलरी का आधा हिस्सा मतलब 50% पेंशन के रूप में दिया जाएगा, है ना। तो ये पहला स्टेट ऐसा बन रहा है। यहाँ पे बोला जा रहा है, साथ ही साथ स्टेट गवर्नमेंट ने कहा है कि जो 10% रिडक्शन होता है मंथली सैलरीज गवर्नमेंट एम्प्लॉय की सैलरी से पेंशन स्कीम के लिए, उसको भी हम खत्म करते हैं और ये भी फर्स्ट अप्रैल से इफेक्टिव हो जाएगा। और जो 12% मिनिमम बेसिक सैलरी का हम डिडक्ट करते हैं पीएफ के लिए, वो रूल कंटिन्यू रहेगा। ठीक है, यहाँ पे जो सीएम है वो कौन है? भूपेश बघेल जी हैं, कैपिटल रायपुर है और गवर्नर अनुसुईया उइके जी हैं। चलिए अब बात करते हैं कॉप 15, मतलब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 15 के बारे में बात कर रहे हैं। इस, इसका फिफ्टींथ नंबर का सेशन है, कहाँ पर हुआ, किसने होस्ट किया, वो सारी बातें। The fifteenth session of the conference of parties मतलब COP 15 of United Nation Convention of Combat Desertification UNCCD held in which country. तो यहाँ पे जो हमारी ज़मीन है, लैंड है, उसको रिस्टोर करने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ रही है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, या लैंड की जो क्वालिटी है डिग्रेड हो रही है, उसके लिए बेसिकली इस तरह की कॉन्फ्रेंस की जाती है। तो कॉप 15 इसको होस्ट किसने किया था या किस कंट्री में हुई थी? तो ये हुई थी आइवरी कोस्ट में, यहाँ अफ्रीका में। यहाँ ये आपको जो दिख रहा है आइवरी कोस्ट, यहाँ अफ्रीका में ये कॉप 15 समिट हुआ था। और भारत की तरफ से भूपेंद्र यादव जो कि environment forest and climate change ministry को संभालते हैं, वो यहाँ पे पार्टिसिपेट किए थे। अब थीम क्या रही कॉप 15 की? Life legacy from scarcity to prosperity. तो इस साल की ये यहाँ पे थीम रही थी। आइवरी कोस्ट आपको याद रखना है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में मिलेगा, ठीक है।
ये पूरी जो कॉन्फ्रेंस है कॉप फिफ्टीन है वो नाइन, नाइन से लेकर ट्वेंटी मई के बीच में चलनी है। साथ ही साथ ये जो U N C C D है वो कब बना था? 1994 में बना था। यहाँ पे जो पब्लिक सेक्टर्स है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर है, सभी लोगों को इन्वाइट किया गया था और सस्टेनेबल मैनेजमेंट की ओर ध्यान देने की बात की गई थी। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं second global Covid nineteen virtual summit. अगर हम पहले global Covid nineteen virtual summit की बात करते हैं तो वो 2021 में हुआ था सितंबर में, ठीक है, 22 सितंबर 2021 में, जिसमें, अ, पीएम मोदी ने पार्टिसिपेट किया था। अब ये second global Covid nineteen virtual summit है जिसमें प्राइम मिनिस्टर ने पार्टिसिपेट किया, एड्रेस भी किया, बताया किस तरीके से हम ट्रेडिशनल मेडिसिन की तरफ बात कर रहे हैं, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर है उसके बारे में बात की गई, वैक्सीनेशन की इनकी क्या पॉलिसी थी, वो सब डिस्कशन किया गया। यहाँ पर क्वेश्चन है कि इस समिट को यूएसए के साथ साथ किन कंट्रीज़ के द्वारा को होस्ट किया गया था। तो यहाँ पे अगर हम जी ट्वेंटी की, अ, चेयरमैनशिप देखें तो इंडोनेशिया के पास है, या फिर जी सेवन की जो चेयरमैनशिप है वो जर्मनी के पास है। तो इंडोनेशिया, जर्मनी, बेल्जियम और सेनेगल, है ना, इन सभी लोगों ने यूएसए के साथ मिलके second global Covid nineteen virtual summit को ऑर्गेनाइज कराया था। और यहाँ पे सेकंड समिट में जो है वो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी पार्टिसिपेट किए थे। अब बात करते हैं इसके थीम के बारे में। तो थीम है preventing pandemic fatigue and prioritising preparedness, ये इसकी <coughs> थीम थी, ठीक है। तो आपने अभी तीन थीम यहाँ पर देख ली हैं। चलिए अगली बात कर लेते हैं। This is important news. Actually ये जो ह्यूमन राइट काउंसिल है, तो ह्यूमन राइट काउंसिल में 47 मेंबर्स होते हैं और लग-, तीन-तीन साल के लिए होते हैं, तीन, तीन ईयर के बाद उनका टेन्योर खत्म होता है और नए मेंबर को चुना जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे रशिया की अगर बात करते हैं तो रशिया के ऊपर बहुत सारे एलिगेशन है ह्यूमन राइट्स को लेके कि रशिया ने यूक्रेन के जो सोल्जर्स है और वहाँ के जो सिटीजन है उनके ह्यूमन राइट्स का वायलेशन किया है, इसलिए यहाँ पर उसको रिप्लेस करने की बात हो रही थी, जिसके कारण यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में क्या हुई, वोटिंग हुई। और वोटिंग के बाद यहाँ पे ह्यूमन राइट बॉडी का मेंबर चेक रिपब्लिक को बनाया गया है, ठीक है। तो क्वेश्चन है, the United Nation General Assembly has voted for which of the following country to replace Russia on the world organisation leading human right body. तो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने विश्व संगठन के प्रमुख मानवाधिकार निकाय में रूस को बदलने के लिए किस देश के लिए मतदान किया है? तो एक ही नॉमिनेशन गया था या, या एक ही प्रस्ताव गया था, वो था चेक रिपब्लिक का। और चेक रिपब्लिक के लिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में वोटिंग हुई। टोटल 193 मेंबर्स होते हैं, जिनमें से 180 ने वोटिंग किया था और 157 कंट्री जो थी वो चेक रिपब्लिक के फेवर में थी। इस तरीके से चेक रिपब्लिक जो है वो ह्यूमन राइट काउंसिल का मेंबर बन गया है, ठीक है।
ह्यूमन राइट काउंसिल अगर बात करते हैं, हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, 2006 में बना था और ह्यूमन राइट डे हम 10 दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं। तो ये बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। Contributes eight lakh dollars to expand use of Hindi at UN. तो यहाँ पे यूनाइटेड नेशन में हिंदी का प्रचार करने के लिए, जैसे कि कुछ दिन पहले गूगल ट्रांसलेट में भी आठ नई इंडियन लैंग्वेजेस को एड ऑन किया गया था, वैसे ही हिंदी के प्रचार के लिए यूनाइटेड नेशन को इंडिया के द्वारा आठ लाख डॉलर जो है वो कंट्रीब्यूट किए गए हैं हिंदी लैंग्वेज के प्रमोशन के लिए, प्रचार के लिए, उसे प्रमोट करने के लिए। इंडिया के जो डिप्टी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है यूनाइटेड नेशन में आर रविंद्र रविंद्रन, उनके द्वारा यूएन प्रोजेक्ट के लिए ये मनी दी गई है और इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 2018 में की गई थी। साथ ही साथ वर्ल्ड हिंदी डे हम टेंथ जनवरी को सेलिब्रेट करते हैं, जबकि नेशनल जो हिंदी डे है वो चौदह सितंबर को मनाया जाता है। तो हिंदी भाषा के प्रचार के लिए भारत के द्वारा ये मनी जो है वो यूनाइटेड नेशन को दी गई है। अगली बात करते हैं, who has been elected the president of Philippines. Philippines के नए प्रेसिडेंट के बारे में बात कर रहे हैं। तो फिलीपींस में आज से 36 इयर्स पहले एक डिक्टेटर हुआ करते थे जिनका नाम है फ्रेंडिनेंट मैक्रोज। उनके ही सन ने यहाँ पे प्रेसिडेंट्स इलेक्शन लड़ा था और वो इलेक्शन जीत गए हैं, ठीक है। और उनका नाम है फर्डिनेंड मार्कोस जूनियर। तो इनके द्वारा प्रेसिडेंट इलेक्शन जीत लिया गया है, ठीक है। अगेन मतलब डिक्टेटरशिप हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। हालांकि इन्होंने कहा है कि जो भी फिलीपींस में इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं हम उन पर ध्यान देंगे। 30.8 मिलियन वोट से ये जीते हैं, ठीक है। और वाइस प्रेसिडेंट कौन बन गए हैं? तो वाइस प्रेसिडेंट है लेनी रोबरेडो, ये वाइस प्रेसिडेंट है। प्रेसिडेंट है फ्रेडिनेंड मार्कोस जूनियर, ठीक है। तो यहाँ पे दो पार्टीज, मतलब एक मार्कोस की पार्टी और एक दुतेर्ते फैमिली की जो पार्टी है, इन लोगों ने मिलकर वापस से सत्ता अपना ली है, सत्ता में लोग आ गए हैं, ठीक। नेक्स्ट है, who has been appointed the acting chief justice of Guwahati High Court in Assam. Assam में गुवाहाटी हाई COURT के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो पहली बात कर लेते हैं कौन अपॉइंट करता है। तो हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल नंबर 223 है उसके अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो होते हैं वो किसी भी हाई COURT के चीफ जस्टिस या एक्टिंग चीफ जस्टिस को अपॉइंट करते हैं। तो कुछ दिन पहले मैंने आपको एक नाम बताया था जो था सुधांशु धूलिया। सुधांशु धूलिया जी अब सुप्रीम COURT के जज के रूप में चुन लिए गए हैं, उन्होंने ओथ लिया था, तो वो जगह खाली हो गई थी गुवाहाटी हाई COURT के चीफ जस्टिस की, तो इसलिए एक्टिंग चीफ जस्टिस किसे बनाया गया है? एन के सिंह को बनाया गया है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा एन के सिंह। अब एन के सिंह जी के बारे में थोड़ी सी बातें और कर लेते हैं। यहाँ पे जो जस्टिस नोंगबे कपाम कोटिश्वर सिंह, जिनको हम जस्टिस एन के सिंह कह रहे हैं, ये 1963 में इनका बर्थ हुआ था मणिपुर में। इनके जो फादर थे ना, वो पहले एडवोकेट जनरल थे मणिपुर के। इसके अलावा एन के सिंह जी जो है वो मणिपुर के भी चीफ जस्टिस रहे हैं। इन्होंने गुवाहाटी हाई COURT को एज अ सीनियर एडवोकेट 2008 में ज्वाइन किया था। सीनियर एडवोकेट होने के बाद ये एक जज बन गए थे 2012 में। इसके अलावा मणिपुर हाई COURT में भी इन्होंने चीफ जस्टिस की तरह काम किया है और अब acting chief justice Guwahati high court के बन गए हैं एन के सिंह। नेक्स्ट बात करते हैं बांग्ला एकेडमी अवार्ड। ये अवार्ड किसे दिया गया? तो बांग्ला एकेडमी अवार्ड दिया गया है वेस्ट बंगाल की जो सीएम है ममता बनर्जी, उनको ये अवार्ड दिया गया है। अभी जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी की जयंती थी, उसी जयंती के उपलक्ष्य में, उसी जयंती में जो है बांग्ला एकेडमी अवार्ड किसे मिला है? ममता बनर्जी को मिला है। क्यों मिला है? ममता बनर्जी को अथक साहित्यिक खोज के लिए, मतलब रिलेंटलेस लिटरेसी परस्यूट के लिए इनको ये अवार्ड मिला है। इन्होंने कविता वितान लॉन्च किया था 2020 में, जो कोलकाता बुक फेयर था उसमें, और उसमें 946 पोएम्स थी और इनका जो कंट्रीब्यूशन था उसके लिए यहाँ पे आर्ट एंड कल्चर जो हमारी मिनिस्ट्री है उसके अंतर्गत Ravi Pranam, Mamata Banerjee was given the award at the Ravi Pranam function, जो कि गवर्नमेंट या आर्ट एंड कल्चर के द्वारा ऑर्गेनाइज कराया गया था रविन्द्रनाथ टैगोर जी की बर्थ एनिवर्सरी में, तब इनको बांग्ला एकेडमी अवार्ड मिला है। तो आपको सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा कि बांग्ला एकेडमी अवार्ड किसे दिया गया, तो ममता बनर्जी को दिया गया। ठीक है, नेक्स्ट है टेम्पलेटन प्राइज। यहाँ पे बात हो रही है टेम्पलेटन प्राइज के बारे में। ये प्राइज जो है अगर कोई व्यक्ति मैनकाइंड के लिए साइंस के सेक्टर में, पावर एनर्जी के सेक्टर में, न्यूक्लियर एनर्जी के सेक्टर में अच्छे काम करता है तो उसे ये अवार्ड दिया जाता है। मैनकाइंड के सेक्टर में परोपकार के लिए जो काम किए जाते हैं ना, उस सेक्टर में ये अवार्ड दिया जाता है। इसकी शुरुआत 1972 में की गई थी और पहली बार अवार्ड 1973 में दिया गया था। तो बोला जा रहा है कि name the theoretical physicist and author who has been awarded the Templeton Prize 2022। तो ये अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये अवार्ड फ्रैंक विल्जेक को दिया गया है। ठीक है, फ्रैंक विल्जेक, इन्हें 2004 में नोबेल प्राइज भी दिया गया था फिजिक्स के सेक्टर में। ठीक है, और इनको ये अवार्ड दिया गया है। साथ ही साथ ये चार यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर भी हैं। नेक्स्ट बात करते हैं UAE president Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan passed away. तो यूएई के जो प्रेसिडेंट हैं इनके निधन हो गया है। तो आपने न्यूज़ में देखा होगा कि भारत ने भी शोक जताया था, भारत इंडिया का जो इंडियन फ्लैग था उसको भी झुकाया गया था इनको ऑनर देने के लिए, इनको सम्मान देने के लिए। ये सब चीज़ें आपने न्यूज़ में ऑब्वियसली देखी होंगी। तो यूएई के जो प्रेसिडेंट है शेख खलीफा बिन जायद अल नहाल, जो कि सेकंड नंबर के प्रेसिडेंट थे और 2004 से 2004 से 2022 तक के प्रेसिडेंट रहे थे। लंबे समय से तबीयत खराब चल रही थी, उसके बाद इनकी डेथ हो गई। He took over the UAE second president in November 2004 after his father as the sixteenth ruler of Abu Dhabi. ठीक है, इसके अलावा दुबई में जो क्राइसिस चल रहे थे 2009 में, उन्हें भी इन्होंने कम किया था। इसलिए यूएई की गवर्नमेंट ने तीन दिन को कहा है कि तीन दिन जितने भी पब्लिक ऑफिसेज या प्राइवेट ऑफिसेज हैं वो क्लोज रहेंगे। ठीक है, This is important. Who has top the list of Forbes highest paid athlete 2022? तो यहाँ पे फोर्ब्स की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सबसे अधिक पैसे वाले या सबसे अधिक पेड जिनको प्रमोशन के लिए, खेलने के लिए ज़्यादा पैसे दिए जाते हैं, हाईएस्ट पेड एथलीट 2022 किसे चुना गया है? ठीक है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे लियोनेल मेसी, जो कि एक अर्जेंटीना के फुटबॉलर है, हम सभी लोग जानते हैं, और ये हाईएस्ट पेड एथलीट है 2020 के टू के, और इनको जो इनकम है वो 130 मिलियन डॉलर है। सेकंड नंबर पे अमेरिका के एक, आप अमेरिका के एक बास्केटबॉल प्लेयर को देखेंगे जिनको हम किंग जेम्स के नाम से भी जानते हैं, लेब्रॉन जेम्स। इनकी बर्थ अगर देखेंगे तो 121.2 बिलियन है। और थर्ड नंबर पे है रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जो कि एक फुटबॉलर है, पोर्चुगल से है, इनकी बर्थ है 115 मिलियन डॉलर। तो ये तीनों नाम आपको याद रखने, इनकी कंट्री याद रखनी है और किस स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड है वो आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं, Indian pistol pair Esha Singh and Saurabh Chaudhary has clinched the mixed team pistol gold at the International Shooting Sport Federation ISSF Junior World Cup in। तो क्वेश्चन सिर्फ इतना सा पूछा जा रहा है कि ISSF मतलब International Shooting Sport Federation Junior World Cup कहाँ आयोजित किया जा रहा है। तो ये वर्ल्ड कप हो रहा है जर्मनी में। अब यहाँ पे भारत की जो एक मिक्स्ड टीम है उसको गोल्ड मेडल मिला है। कौन-कौन है? ईशा सिंह और सौरभ चौधरी। सेम इवेंट में सिल्वर मेडल भी हमको मिला है और वो मेडल किसे मिला है? पलक एंड सरबजीत सिंह को। ठीक है, इसके अलावा रमिता और पार्थ मखज, मखीजा, इन लोगों ने भी सिल्वर मेडल जो है वो 10 metre air pistol rifle mix event में जीता है। तो इस तरीके से अभी तक भारत ने 10 मेडल यहाँ पे जीत लिए हैं, जिसमें से 4 गोल्ड मेडल है। अभी कंपटीशन खत्म नहीं हुआ है, हम देखेंगे बाद में कि टोटल मेडल कितने जीतते हैं। अब फिलहाल याद रखना है कि जर्मनी में ये इवेंट हो रहा है और ईशा सिंह और सौरभ चौधरी जी की जो जोड़ी है उसने इस इवेंट में जो है वो गोल्ड मेडल जीता है। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं, Ministry of Agriculture and Farmer Welfare has sign MOU with which organisation for implementation of combined agriculture credit and crop insurance. ठीक है, तो यहाँ पे कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने संयुक्त कृषि ऋण और फसल बीमा के कार्यान्वयन के लिए किसके साथ एमओयू साइन किए हैं? तो ये एमओयू साइन हुआ है UNDP, United Nation Development Programme के साथ। यूएनडीपी कहाँ पर है? तो ये आपको यूएसए न्यूयॉर्क में मिलेगा, 1965 में बना था। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ जो हमारी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना स्कीम होती है और किसान क्रेडिट कार्ड मॉडिफाई जो इंटरेस्ट स्कीम होती है उनको टेक्निकल सपोर्ट देने के लिए यूएनडीपी के साथ हमने एमओयू साइन किया है। और ये एमओयू चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हमारे जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना रितेश चौहान है उनकी प्रेजेंस में या उनके द्वारा किया गया है।
नेक्स्ट बात करते हैं India top the World Bank foreign remittance recipient. World Bank ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है जिसका नाम है माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट रिलीफ। ठीक है, इस रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत ने टॉप किया है, जो रेमिटेंस आता है, मतलब जो भारतीय लोग विदेशों में रहते हैं वहाँ कमाते हैं और भारत जो पैसा भेजते हैं तो भारत उसमें सबसे आगे है रेमिटेंस के मामले में, तो इंडिया ने इसमें टॉप किया है। और मैक्सिको ने चाइना को रिप्लेस करते हुए सेकेंड पोजीशन हासिल की है। तो इंडिया का अगर हम फॉरेन रेमिटेंस देखेंगे तो कितना है, 89 बिलियन डॉलर है। इसके बाद मैक्सिको का है 54 मिलियन बिलियन डॉलर और फिर उसके बाद है चाइना 53 बिलियन डॉलर। तो सबसे आगे कौन चल रहा है, इंडिया। इंडिया के बाद मैक्सिको, देन चाइना, फिलीपींस और फिर इजिप्ट है। ठीक है, तो ये पांच कंट्रीज हैं जो कि वर्ल्ड BANK के अकॉर्डिंग रेमिटेंस के मामले में सबसे आगे हैं। ठीक है, और यहाँ पे इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि जो लो और मिडिल इनकम वाले इकोनॉमी कंट्रीज़ हैं उनका जो रेमिटेंस है वो 4.2% इंक्रीज़ हुआ है और लगभग कितना पहुँच गया है, 630 बिलियन डॉलर का हो गया है। अगर हम 2021 की रिपोर्ट देखते हैं तो सेवन्थ नंबर पे बांग्लादेश भी रहा था। ठीक है, ये तो वो कंट्रीज़ हो गई। अब अगर हम रेमिटेंस का, बहुत सारी कंट्रीज़ होती हैं जिनका जीडीपी रेमिटेंस पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होता है। जैसे अगर इस रिपोर्ट में कहा है कि very high share of GDP are Lebanon का 54%, टोंगा 44%, तजाकिस्तान 34%, किर्गिस्तान 33% और समोआ ये 32%, इन मतलब इनका जो जीडीपी का इतना हिस्सा रेमिटेंस से कवर किया जाता है। तो आपको ये नाम कुछ याद रखने हैं। नेक्स्ट बात करते हैं ISRO, Indian Space Research Organisation successfully test human rated H S two hundred solid rocket for Gaganyaan. अब गगनयान हमारा एक मिशन है जिसमें हम अपने एस्ट्रोनॉट को जो है वो स्पेस में भेजेंगे। अब आपको इस तरीके के स्पेस मिशन लॉन्च करने के लिए इस तरीके के रॉकेट की रिक्वायरमेंट होती है जिनको रीयूज़ किया जा सके, मतलब हमें आर एस एल वी की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे इस ह्यूमन फ्लाइट को भेजने के लिए, मतलब गगनयान को भेजने के लिए पहली बार एक रॉकेट को लॉन्च किया गया था और उसको टेस्ट किया गया था जिसका नाम है ह्यूमन रेटेड एच एस 200। ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसे तैयार किया गया था और इस पर तीन स्टेज का फ्यूल था। पहले स्टेज में सॉलिड फ्यूल था, सेकंड में लिक्विड और थर्ड जो स्टेज थी ना उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन यहाँ पे एज अ फ्यूल यूज़ किया गया था। ठीक है, इसको कहाँ पर लॉन्च किया गया? सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में इस गगनयान का जो रॉकेट बूस्टर है उसको लॉन्च करके देखा गया था, टेस्ट किया गया था। H S two hundred is a part of the geosynchronous satellite launching vehicle M K three, मतलब G S L V M K three rocket system का ही पार्ट एच एस टू हंड्रेड है जो कि इंडियन एस्ट्रोनॉट को स्पेस में ले जाने का काम करेगा। ठीक है, अब इसको डिज़ाइन किसने किया है? तो डिज़ाइन एंड डेवलप इसको किया है विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर तिरुवनंतपुरम ने। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना। और लॉन्च कहाँ से हुआ था? तो ये हुआ था सतीश धवन स्पेस सेंटर से।
चलिए अगली बात करते हैं department of telecommunication launches Gati Shakti Sanchar portal. तो यहाँ पे डॉट, डॉट का मतलब होता है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, जो कि कौन संभाल रहा है? अश्विनी वैष्णव, जो कि हमारे union minister for communication electronics and IT and railway को संभालते हैं। उनके द्वारा गति शक्ति संचार पोर्टल और एक website को लॉन्च किया गया है W W W dot Sugam Sanchar dot G O V dot in. अब भारत में हमें फाइव जी की रिक्वायरमेंट है, हमें number of optical fibre cables को बिछाना है, नंबर ऑफ टावर्स लगाने और प्राइवेट जो सेक्टर उनकी भागीदारी को बढ़ाना है। तो उनको सभी लोगों को अगर आपको कहीं टावर लगाना है या फिर ऑप्टिकल फाइव को, फाइबर को बिछाना है या किसी नई कंपनी को टेलीकॉम सेक्टर में आना, तो बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ होती है। तो क्यों ना इनके लिए एक पोर्टल तैयार कर दिया जाए जहाँ पर आप एप्लीकेशन लगाओ और आपकी जो समस्या है वहाँ पर रिजॉल्व की जाएंगी। ठीक है, तो इस तरीके से एक पोर्टल जिसको हम बोल रहे हैं गति शक्ति संचार पोर्टल को लॉन्च किया गया है। Right of way approval in the line with the PM Gati Shakti national master plan. ठीक है, एक कॉमन सिंगल पोर्टल यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा परमिशन के लिए, क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करते हैं नेशनल ब्रॉडबैंड मिशन जो कि 2019 में सेटअप हुआ था डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा, उसी विजन को कंप्लीट करने के लिए गति शक्ति संचार पोर्टल की शुरुआत की जा रही है। This is the last news. Morgan Stanley cut India's financial year 23 growth forecast to the 7.6%. Morgan Stanley ने भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है वो 7.6% कर दी। इसके पहले इन्होंने भारत की जो जीडीपी कही थी फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए वो 7.9% कही थी, लेकिन अभी जितना इन्फ्लेशन चल रहा है, जो ग्लोबल ग्रोथ पे स्लो डाउन लगा हुआ है और जो कमोडिटीज़ के प्राइस बढ़े हैं, तो उसके कारण इन्होंने कहा है कि अब फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए जो जीडीपी रहेगी वो 7.9 की जगह 7.6% रहेगी। इसके पहले मैंने आपको बताया था कि आरबीआई के द्वारा भी भारत की जीडीपी कम की गई थी। पहले आरबीआई ने कहा था 7.8% रहेगी, फिर इन्होंने रिन्यू किया और कहा 7.2% भारत की जीडीपी रहेगी। और वर्ल्ड BANK के अकॉर्डिंग फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए भारत की जीडीपी कितनी रहेगी, 8%। तो यहाँ पे आपको ये जीडीपी रेट याद करने हैं। मैंने इसके पहले के जो वीडियोज़ है और इनफैक्ट जो हमारा monthly current affairs April month का मैंने कवर कराया था, उसमें भी मैंने आपको पूरी लिस्ट प्रोवाइड की थी कि किस किस ने जीडीपी को रेट को रिवाइज़ किया है या चेंज किया है। तो I hope आपने देखा होगा, नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में मंथली Current Affairs में जाके आप देखेंगे अप्रैल मंथ के Current Affairs, तो वहाँ पर आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी। सो, अंत में हम बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में। क्वेश्चन ऑफ द डे है Katalin Novak has been elected the first ever and youngest female prime president of which of the following country. तो किस कंट्री की पहली फीमेल राष्ट्रपति बन गई है? रोमानिया, पोलैंड, यूक्रेन या हंगरी। जो भी आपका आंसर होगा आप कमेंट में दीजिएगा। इसके अलावा जैसा कि मैंने कहा 12 जून को आरआरबी NTPC का एग्जाम है और इसके लिए जीए कोर्स लॉन्च हो चुका है जो कि PARCHAM के एप्लीकेशन पे है। प्ले स्टोर में आपको एप्लीकेशन मिलेगा, वहाँ से डाउनलोड करके आप इसको देख सकते हैं। Thank you.